नरेंद्र मोदी के कार्यक्रम से chirag paswan ने जैसे ही दूरी बनाई, RJD के तरफ से खुला ऑफर आ गया है। नमस्कार, The India Top देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ बिरजू सिंह। कल देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बिहार में थे, औरंगाबाद और बेगूसराय में कार्यक्रम था और उस कार्यक्रम के मंच पर NDA के तमाम सहयोगी दल मौजूद थे। जीतन राम मांझी की बात कर ली जाए, nitishkumar की बात कर ली जाए, पशुपति कुमार पारस समेत भाजपा के तमाम बड़े नेता थे। हालांकि उस मंच पर दो सहयोगी दल नहीं दिखे, एक chirag paswan और दूसरी तरफ उपेंद्र कुशवाहा। उपेंद्र कुशवाहा को लेकर खबर आई कि प्रोटोकॉल के तहत वो वहां पे नहीं पहुंच सकते थे, उस मंच पर नहीं दिख सकते थे, इसलिए वो उस मंच पर नहीं दिखे। लेकिन chirag paswan क्यों नहीं गए? क्योंकि कहा गया कि chirag paswan को निमंत्रण दिया गया था, चिराग ने दूरी बना ली। सवाल है कि क्या chirag paswan की बातचीत दूसरे गठबंधन से हो रही है, क्या chirag paswan की बातचीत RJD से हो रही है? और इन तमाम चर्चाओं के बीच RJD के तरफ से chirag paswan को खुला ऑफर मिला है। तेज प्रताप यादव, लालू यादव के बड़े बेटे, बिहार सरकार में मंत्री भी रहे हैं, उन्होंने एक इंटरव्यू में साफ-साफ शब्दों में कहा है कि अगर वो वहां पे नाराज हैं तो फिर उन्हें यहां आ जाना चाहिए, मैं उनका यहां पर स्वागत करता हूं। तो तेज प्रताप यादव ने chirag paswan का स्वागत किया और कहा कि अगर वो नाराज है तो फिर उन्हें यहां पे आ जाना चाहिए। चूंकि chirag paswan NDA में nitishkumar की वापसी से काफी ज्यादा असहज है। कहा जा रहा है कि chirag paswan नीतीश विरोध की राजनीति करते हैं, ऐसे में वो इन दिनों बिल्कुल ही चुप है, तो उनकी राजनीति जो है वो उस पर खतरा मंडराने लगा है और इसी बात का डर बार-बार chirag paswan को सता रहा है। भाजपा भी उन्हें बहुत कुछ दे नहीं रही है, जितनी सीटें चिराग चाहते हैं उतनी सीटें मिल नहीं रही है। चाचा को भी भाजपा रखना चाहती है, चिराग को भी रखना चाहती है, लेकिन चिराग को ये बात पसंद नहीं। और यही बड़ी वजह रही कि कल नरेंद्र मोदी के कार्यक्रम में नरेंद्र मोदी के स्वघोषित हनुमान chirag paswan मंच पर नहीं दिखे। सवाल बड़ा हो गया कि आखिर चिराग नाराज हैं, क्या chirag paswan अब गठबंधन बदलेंगे, NDA से बाहर जाएंगे? क्योंकि उन्होंने पहले ही कहा था कि जिस गठबंधन में nitishkumar रहेंगे, जिस गठबंधन में उनके चाचा पशुपति कुमार पारस रहेंगे, उस गठबंधन में उनके लिए रहना संभव नहीं है। ये सवाल ही नहीं पैदा रहता है कि उनके साथ ये राजनीति करेंगे। और आज की तारीख में दोनों जिनके विरोध की राजनीति चिराग करते हैं, चाहे वो चाचा हो या फिर nitishkumar हो, दोनों NDA के सहयोगी दल हैं और काफी महत्वपूर्ण सहयोगी दल हैं। तो इसलिए चिराग के लिए अब ना कुछ कहने बन रहा है, ना कुछ बोलने बन रहा है। क्योंकि कल के कार्यक्रम में वो नहीं दिखे तो हर तरफ चर्चा होने लगी कि क्या chirag paswan वाकई में NDA छोड़ने वाले हैं, NDA से बाहर जाएंगे। और इन चर्चाओं के बीच RJD की तरफ से खुला ऑफर दिया गया। RJD नेता, विधायक, पूर्व मंत्री लालू यादव के बड़े बेटे तेज प्रताप यादव ने सीधे तौर पे कहा कि अगर वो वहां पे नाराज है तो फिर उन्हें यहां आ जाना चाहिए। तो तेज प्रताप यादव ने बड़ा बयान दिया है। हालांकि जब पार्टी में कोई फैसला लेना होता है तो तेज प्रताप यादव के इस बयान को उससे नहीं जुड़ा सकता है, क्योंकि तेज प्रताप यादव एक विधायक हैं, लालू यादव के बेटे हैं, लेकिन पार्टी का फैसला tejashwi yadav लेते हैं, लालू यादव लेते हैं। बावजूद भी चर्चा हर तरफ हो रही है कि तेज प्रताप यादव के इस बयान का मायने मतलब क्या है, क्योंकि तेज प्रताप यादव ने मीडिया में आकर chirag paswan का स्वागत किया और कहा कि आपको यहाँ आ जाना चाहिए। आपको क्या लगता है, आप अपनी राय को कमेंट बॉक्स में रखिए। अगर आप अपने चैनल को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो कर लीजिए।